नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जो लोग HP, LT TET, LT commission और PGT Hindi commission की तैयारियां कर रहे हैं, आप सब लोग जानते हैं कि आप लोगों के लिए ही हमारी ये प्रश्नोत्तरी की जो सीरीज़ चल रही है और जितने भी हमारे यूट्यूब में यूट्यूब चैनल से तैयारियां करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये प्रयास हमारा छोटा सा प्रयास है और इसमें हम लगातार 20 25 25 क्वेश्चन आपको लाते रहते हैं। तो आज हम इसका सिक्स्थ पार्ट आपके बीच में लेके आए हैं और इससे पहले वाली वीडियो में हमने एक प्रश्न आपसे किया था कि हमारी जो अगली प्रश्नोत्तरी है वो किस विषय पर होनी चाहिए, तो जिसमें बहुत सारे लोगों ने अपनी पार्टिसिपेशन दी थी और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी तक भी अपनी पार्टिसिपेशन नहीं दी है। तो सबसे ज़्यादा लोगों का जो मत आया था वो आया था हमारा कि हम एक ऐसी प्रश्नोत्तरी बनाएं जो हमारे भारतीय काव्यशास्त्र को लेकर के हो। हालांकि पीजीटी में आप देखेंगे भारतीय काव्यशास्त्र पूछा जाता है और दूसरा आपका lt TET में भी पूछा जाएगा, जबकि एलटी कमीशन में भारतीय काव्यशास्त्र के साथ साथ पाश्चात्य काव्यशास्त्र भी रहेगा। तो अगर आप एलटी कमीशन की तैयारियां कर रहे हैं तो आपको ज़्यादातर पाश्चात्य काव्यशास्त्र पढ़ने की ज़रूरत भी है। तो आज की जो हमारी ये प्रश्नोत्तरी रहेगी ये टोटली बेस्ड है हमारा जो हमारा भारतीय काव्यशास्त्र है उसके ऊपर। तो उसके हमने कुछ प्रश्न यहाँ पर रखे हैं और उनकी व्याख्या भी आपको मिल जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके का बेहतर कंटेंट हम आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की और सबसे पहले देखते हैं कि सबसे प्राचीन संप्रदाय कौन सा है। हम जानते हैं भारतीय काव्यशास्त्र में देखना बहुत सारे संप्रदाय नहीं हैं, केवल छह संप्रदाय हैं। इनमें से सबसे पुराना जो संप्रदाय माना जाता है यह रस संप्रदाय को माना जाता है। और इन छह संप्रदायों की उत्पत्ति क्यों हुई थी? काव्य की आत्मा के प्रश्न को हल करने के लिए। किसी ने रस को काव्य की आत्मा माना तो किसी ने रीति को, किसी ने ध्वनि को, तो किसी ने वक्रोक्ति को। यहाँ पर जितने भी छह के छह संप्रदाय सिलसिलेवार करके रखे गए हैं, आप इनको स्क्रीन से सीधे पढ़ भी सकते हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर रस संप्रदाय सबसे पहले आता है और औचित्य संप्रदाय क्षेमेंद्र ने चलाया था सबसे लास्ट में। तो मैक्सिमम लोगों को ये ऐसे याद ही होंगे, लेकिन जिनको नहीं पता है lt TET की जो तैयारियां कर रहे हैं उनके लिए बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं और ऐसी ही चीज़ें आपको पूछी भी जाएंगी। हमारा दूसरा प्रश्न है, काव्य की यह परिभाषा किसने दी है? वाक्य रसात्मकम काव्यम। आप देखते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण ये परिभाषा है और अक्सर पेपर में पूछी जाती रहती है। तो इसका जो सही आंसर है देखिए यह है विश्वनाथ। विश्वनाथ ने क्या कहा था? वाक्यम रसात्मकम काव्यम, कि रस से पूर्ण जो वाक्य है वही क्या है? काव्य है। जबकि भामह ने कहा था शब्दार्थो सहितो काव्यम, ये हम सब लोग जानते हैं, सबसे पहले हम शायद इसी ही परिभाषा को पढ़ते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें दंडी की, तो दंडी ने कहा शरीरम तावदिष्ठात व्यवच्छिन्ना पदावली, मतलब यहाँ से साफ शब्द झलकता है कि काव्य के शरीर की बात सबसे पहले किसने की? दंडी ने की थी। जगन्नाथ ने कहा देखिए रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्द काव्यम, कि जो रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले शब्द हैं वही हमारा क्या है? साहित्य है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, अभिनव गुप्त ने अभिनव भारती शीर्षक से किस ग्रंथ की टीका लिखी है?
तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अभिनव गुप्त ने तीन टीकाएं लिखी हैं, एक नाट्यशास्त्र पर, एक ध्वन्यालोक पर और एक काव्य कौतुक पर। तो ये जो अभिनव भारती लिखी इन्होंने, ये नाट्यशास्त्र पर लिखी थी और इसके साथ ही साथ ध्वन्यालोक पर इन्होंने लिखा था ध्वन्यालोक लोचन। और आप सब लोग जानते हैं ध्वन्यालोक जो है वो आनंदवर्धन की रचना है और काव्य कौस्तुभ जो है ये आपके कुवलयानंद की, जो कुवलयानंद के रचनाकार जो रहे हैं देखना, जो आपका अप्य दीक्षित, उनकी काव्य कौस्तुभ रचना रही है, जिस पर इन्होंने काव्य कौतुक विवरण टीका लिखी है। तो ये अभिनव गुप्त हैं। इनका एक और भी ग्रंथ रहा जिसका नाम था तंत्रालोक। नेक्स्ट यहाँ पर आता है देखिए, काव्य प्रकाश किसकी रचना है? तो सीधे से प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन, इनको आपने ध्यान में रख लेना है कि जो रचना वाला प्रश्न है वो बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। जो भी नाम यहाँ पर प्रमुख लिखे गए हैं उन सब नामों को आपको याद रख लेना है। तो मम्मट इसका सही आंसर हो जाएगा। और रीतिकाल में इसी शीर्षक से किसने रचना रची थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो रुद्रट की रचना का नाम था काव्यालंकार और भामह ने भी इसी नाम से लिखा था देखना। राजशेखर ने काव्य मीमांसा लिखा और मम्मट ने काव्य प्रकाश लिखा है। जबकि भानुदत्त की जो रचनाएं मिलती हैं रसमंजरी और रस तरंगिनी शीर्षक से दो इनकी रचनाएं रही हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण राइटर्स हैं जिनकी पुस्तकों के बारे में आपको जानकारी होना ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इनमें से असंगत युगम आपको बताना था। तो यहाँ पर एक तरफ राइटर दिए हैं, दूसरी तरफ उनकी रचना दी गई है। भोजराज की कवि कुल कंठाभरण, क्षेमेंद्र की सरस्वती कंठाभरण। और यहाँ पर जितने भी ये थे ये सारे के सारे क्या थे, गलत थे। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो भोजराज ने लिखी थी उन्होंने लिखी थी सरस्वती कंठाभरण, जबकि क्षेमेंद्र ने लिखा था कवि कंठाभरण और दूल्हा कवि, ये रीतिकालीन कवि हुए हैं देखना, इन्होंने कौन सी लिखी थी, कवि कुल कंठाभरण। तो रीतिकाल की किस काव्यधारा के अंतर्गत दूल्हा कवि आते हैं ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ शेयर भी जरूर कर दीजिए इस वीडियो को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रलोक किसकी रचना है? तो एक बार फिर से रचना से संबंधित प्रश्न पूछा गया देखना, चंद्रलोक भी बहुत ही महत्वपूर्ण रचना रही है। तो इसके जो राइटर हैं देखिए वो हैं जयदेव। ये हम सब लोग जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाकार रहे हैं आपके जो जयदेव रहे। इन्होंने एक और महत्वपूर्ण ग्रंथ लिखा था जो इनका गीत गोविंद आता है, इसको भी आपने याद रख लेना। यहाँ पर बाकी जो रचनाकार रहे हैं देखिए हेमचंद्र, इनकी काव्यानुशासन रही है, संस्कृत काव्यशास्त्र की बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक। इसके अलावा रूप गोस्वामी की उज्ज्वल नीलमणि, ये उज्ज्वल नीलमणि नाम ही काफ़ी है देखना आपकी शब्दवर्तनी को सही करने के लिए। और नीलमणि भी कई बार पूछा जाता है तो इस तरीके से आपका नीलमणि लिखा जाता है। अप्य दीक्षित की रचनाओं की बात हमने पहले भी कर ली थी, तो बाकी यहाँ से इनको आप एक बार जरूर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है, यह कथन किसका है? तो काव्य के संदर्भ में भारतीय काव्यशास्त्री और जो आधुनिक भारत के चिंतक रहे हैं उन्होंने भी अपने मत रखे हैं। तो यहाँ पर बोला गया है कि ये कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है, तो यह कथन किसका है? हम सब लोग जानते हैं ये महादेवी वर्मा का कथन रहा है।
इनका पूरा कथन था कि कविता क्या है, वो कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है और यह चित्रण इतना ठीक होता है कि वैसी ही भावनाएं किसी दूसरे के हृदय में भी पनपती हैं या उठती हैं। ये इनका पूरा कथन था महादेवी वर्मा का। इसके अलावा महात्मा गांधी ने कहा था कि साहित्य वह है जिसे चरस खींचता हुआ किसान भी समझ सकता है और भूखा भूखा नहीं सॉरी खूब पढ़ा लिखा भी समझ सकता है। प्रेमचंद ने कहा था साहित्य जीवन की आलोचना है। और महावीर प्रसाद द्विवेदी ने साहित्य के बारे में बहुत सारी परिभाषाएं दी, उनमें से दो यहाँ पर रखी हैं। अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है और ज्ञान राशि के संचित कोश का नाम साहित्य है। तो कविता और साहित्य एक ही शब्द देखना यहाँ पर साहित्य शास्त्र में, इसे काव्यशास्त्र के नाम से भी हम जानते हैं। तो आप और भी परिभाषाएं जो हैं काव्य के बारे में उनको भी पढ़ सकते हैं, जो महत्वपूर्ण थी वो मैंने यहाँ पर आपके बीच में रखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा गया है, काव्य की उत्पत्ति के जो कारण हैं उन्हें क्या कहा जाता है। तो बहुत ही आसान और सिंपल सा प्रश्न है। जब भी हम काव्य के बारे में शुरुआत में पढ़ते हैं तो सबसे पहले यही तो टॉपिक आते हैं, काव्य लक्षण, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन और काव्यशास्त्र तो खैर हमारा विषय ही है। तो देखिए जो उत्पत्ति के कारण होते हैं उन्हें कहा जाता है काव्य के हेतु। अगर काव्य लक्षणों की हम बात करें तो काव्य को परिभाषित करना ही क्या कहलाता है, काव्य के लक्षण प्रस्तुत करना माना जाता है। बात अगर हम करते हैं देखिए काव्य हेतुओं की, तो उत्पत्ति के कारण हो गए। काव्य प्रयोजन होता है काव्य का उद्देश्य, और काव्य से संबंधित जो भी हम विविध पक्ष पढ़ते हैं, समझते हैं, जानते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम काव्यशास्त्र कहते हैं। इसे पूरा प्राचीन समय में हम देखते हैं संस्कृत में क्या कहा जाता था, अलंकार शास्त्र के नाम से भी जाना जाता है। तो कभी कभार आपको ऐसा प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि काव्यशास्त्र को क्या शब्द दिया गया है। यहाँ पर अगला प्रश्न प्रतिभा से रखा गया है, प्रतिभा के दो भेद सहजा और उत्पाद्या किसने माने हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना प्रतिभा, तो ये भी आपका काव्य का एक प्रमुख हेतु ही माना जाता है प्रतिभा। तो सहजा और उत्पाद्या जो भेद माने थे प्रतिभा के, ये माने थे रुद्रट ने। जबकि राजशेखर ने कारयित्री और भावित्री मानी, हेमचंद्र ने प्रतिभा के दो ही भेद किए, सहजा और औषधि की। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि सहजा हमारी जन्मजात है, जो सहज है, और औषधि की जिसका मतलब है जिसे हम सीखते हैं आसपास के लोगों से और अपने ज्ञान से, तो वो होती है औषधि की, या फिर हम उसको उत्पादित करते हैं, उत्पाद्या भी कहते हैं। वैसे ही कारयित्री का संबंध जो है वो किससे माना जाता है, कवि से माना जाता है, और भावित्री का संबंध जो है वो पाठकों से माना जाता है। कारयित्री भी हमारी क्या होती है, सहजा के समान ही जन्मजात मानी जाती है। तो इनको भी आप याद रखिए, महत्वपूर्ण है आपका प्रतिभा से संबंधित प्रश्न। अगला प्रश्न है प्रयोजन से लेकर के कि काव्य के प्रयोजन जो है भरत मुनि के अनुसार कितने हैं। तो देखिए अलग अलग विद्वानों ने काव्य के प्रयोजन जो थे वो अलग अलग माने हैं। यहाँ पर भरत मुनि ने काव्य के प्रयोजनों की संख्या आठ रखी है। इसके अलावा भामा, दंडी वगैरह ने भी काव्य के प्रयोजन दिए हैं। तो यहाँ पर आठ जो छह जो थे देखिए सबसे पहले मम्मट के अनुसार, अब ये छह कौन कौन से थे देखिए, यहाँ पर यश की प्राप्ति, अर्थ की प्राप्ति, व्यवहारिक ज्ञान, अशिव का नाश, आनंद की प्राप्ति और कांता समित उपदेश, ये माने थे मम्मट ने। जबकि भरत मुनि के अनुसार आठ प्रयोजन होते हैं, धर्म, यश, आयु साधक, हितकर, बुद्धिवर्धक, दक्षता, लोक उपदेश और चरम विश्रांति। जबकि वामन ने दो ही माने हैं, कीर्ति और प्रीति, और दंडी ने केवल एक ही माना है, लोक व्युत्पत्ति, जो लोक ज्ञान उसको कहते हैं। इसके अलावा भामा ने जो पुरुष पुरुषार्थ चातुष्टय की बात की है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, इसके साथ ही साथ उसने कीर्ति और प्रीति को भी माना है। तो इस आधार पर भामा ने भी छह माने हैं कि काव्य के प्रयोजन हैं। तो ये भी आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान में रखिए, हो सकता है इस चीज़ को भी पूछा जाए। हमारा अगला प्रश्न है, देखिए, विप्रलंब श्रृंगार की दस अवस्थाओं में शामिल नहीं है। LT TET के स्टूडेंट्स को पिछले साल भी यहाँ से प्रश्न पूछा गया था। तो विप्रलंब श्रृंगार का मतलब है यहाँ पर सिंपल सा आपका जो वियोग पक्ष है, वियोग के दो भेद रहते हैं, संयोग और वियोग श्रृंगार के, सॉरी। तो उसमें आपका यहाँ पर याद रख लेना है कि इसकी विप्रलंब श्रृंगार की दस अवस्थाएं हैं और पूर्वानुराग जो है वो इसमें शामिल नहीं आता। यह वियोग श्रृंगार के तीन भेदों में से एक है जो पूर्वाराग है, एंड संयोग होने की पूर्व की जो स्थिति रहती है उसे ही हम क्या कहते हैं, पूर्वानुराग कहते हैं। और इस प्रश्न को हमने पीछे भी डिस्कस कर लिया था, पूर्वानुराग मतलब जो वियोग के कितने भेद हैं उसमें हमने इसको अच्छे तरीके से डिस्कस किया है, तो वहां से आप इसको देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, रस के अवयवों की संख्या कितनी है। सिंपल सी बात है कि रस के अंग कितने हैं ये यहाँ पर पूछा गया है। तो यहाँ पर जो रस के अंगों की संख्या होती है, देखिए ये होती है चार, ये हम सब लोग जानते हैं। सबसे पहले आता है हमारा स्थायी भाव, फिर विभाव आते हैं, फिर अनुभाव, फिर व्यभिचारी भाव। स्थायी भाव जो हमारे सदैव मन में विद्यमान रहते हैं और जिसके मन में ये स्थायी भाव रहते हैं उसे हम आश्रय कहते हैं। विभाव का मतलब होता है जो स्थायी भाव को जागृत करने वाले कारण होते हैं। इसके दो भेद हैं आगे, एक आलंबन है और एक उद्दीपन है। आलंबन का मतलब सीधा सा होता है जिसकी वजह से हमारे स्थायी स्थायी भाव जागृत होते हैं और जो कारण बनता है, और आलंबन होता है उसकी जो आलंबन का व्यवहार है, उसकी जो चेष्टाएं हैं उसको हम क्या कहेंगे, आलंबन कहेंगे। फिर अनुभाव आता है आश्रय की चेष्टाएं। तो आश्रय की चेष्टाएं, इसके चार भेद हैं आगे, ये आपने देख लेने हैं, सात्विक, मानसिक, कायिक वगैरह जो आते हैं। व्यभिचारी है, इसको हम संचारी भाव भी कहते हैं, एंड ये स्थायी भाव को पुष्ट करने वाले रहते हैं। इनकी संख्या तैंतीस है, तो ये भी आप याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला, यहाँ से जरूर प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, आपको असंगत युग्म बताना है। तो यहाँ पर लिखा है देखिए, एक तरफ जो जितने भी संप्रदाय के जो प्रमुख ये व्याख्याकार रहे हैं जिन्होंने रस निष्पत्ति जो सूत्र था भरत मुनि का, इसको क्या किया था उसने दिया था, जहाँ पर वो कहते थे विभावानुभाव व्यभिचारी संयोग आदर्श निष्पत्ति, तो उसके व्याख्याकार चार हुए हैं। सबसे पहले भट्टलोलट, दूसरे नंबर पर शंकुक, भट्टनायक और चौथे नंबर पर अभिनव गुप्त। तो यहाँ पर सभी ने ये यही कहा है देखना कि रस की उत्पत्ति होती है, एक ने कहा अनुमान लगाया जाता है, एक ने भोगा बोला गया है और लास्ट कहता है कि ये अभिव्यक्ति की जाती है रस की। तो ये सारे ही बिल्कुल सही थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रीति के लिए प्रवृत्ति शब्द का इस्तेमाल किसने किया था? हम सब लोग जानते हैं रीति के लिए अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग नाम दिए थे। देखिए तो रीति के लिए प्रवृत्ति जो शब्द दिया था ये भरत मुनि ने दिया है, जबकि वामन ने सबसे पहले रीति को रीति कहा था। दंडी ने इसको काव्य का एक मार्ग बताया, जैसे पथ हम कहते हैं जिसको। भरत मुनि इसको प्रवृत्ति कहते थे और आनंदवर्धन ने इसको संगठना कहा है, मतलब संरचना, कि हम साहित्यिक संरचना किससे करते हैं। और आनंदवर्धन ने ही इसे किससे जोड़ा है, समाज से जोड़ा है। ये चीज़ भी आप यहाँ पर ध्यान रखिए। अलंकारों को परिभाषित करने का सबसे पहला प्रयास किसने किया? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, बहुत सारे लोग जो है इसका आंसर भामा कर जाते हैं, जबकि भामा इस संप्रदाय के प्रवर्तक थे और दंडी ने इसको क्या किया, दंडी ने इसको सबसे पहले परिभाषित किया है और इनकी परिभाषा भी बहुत बार पूछी जाती है एग्जाम में देखना, तो इसको एक बार आप जरूर पढ़ लें। काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, तो इसने काव्य को क्या कहा है, अलंकार को काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म कहा था इसने। ये प्रश्न ऐसे भी कई बार पूछा जाता है, तो ये ध्यान रखने लायक चीज़ है। अलंकारों के संबंध में ये किसने कहा था कि ये साधन है साध्य नहीं? बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर कही गई है देखना। अलंकारों को लेकर के जो भारतीय विद्वान आचार्य रामचंद्र शुक्ल थे उन्होंने ये कहा है कि ये साधन है साध्य नहीं है। और पूरी लाइन क्या थी कि मैं अलंकार को केवल वर्णन प्रणाली ही मानता हूँ, यह साधन है साध्य नहीं। वेदव्यास ने क्या कहा था, देखिए ये प्रश्न पूछे गए थे पिछले पेपर में। अर्थ अलंकार के अभाव में सरस्वती विधवा के विधवा स्त्री के समान है और जयदेव बोलते हैं उष्णता रहित अग्नि के समान अलंकार विहीन काव्य की कल्पना नहीं की जा सकती। जबकि नगेंद्र ने बोला कि अलंकार क्या है, काव्य की अभिव्यक्ति के विशेष द्वार हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण लाइनें हैं सारी की सारी जो भी अलंकारों के संदर्भ में यहाँ पर रखी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, काव्य गुणों की संख्या बीस किसने मानी है? देखना काव्य के जो गुण हैं वो अलग अलग विद्वानों ने इनकी संख्या अलग अलग मानी है। तो जो वामन थे इन्होंने काव्य के गुणों की संख्या कितनी मानी है, बीस मानी है। दस जो है अर्थगत हैं, दस जो है शब्दगत इसने इसके गुण गुणों की संख्या मानी है। तो सबसे ज़्यादा जो है वामन ने ही माने थे। इससे कम अगर हम देखें तो वेदव्यास ने उन्नीस माने, भामा ने तीन ही माने हैं और यही सर्वमान्य मत भी है। जो आपका ओज प्रसाद और माधुर्य गुण है ये आपको याद रख लेने हैं। जबकि भरत मुनि ने भी जो काव्य गुण है वो दस ही माने हैं। हमारा अगला प्रश्न है, देखिए आचार्य आनंदवर्धन ने ध्वनि के विरोधियों के कितने भेद किए? तो ध्वनि विरोधी आचार्य आपने अक्सर पढ़े ही होंगे। तो यहाँ पर जो आचार्य आनंदवर्धन जो ध्वनि संप्रदाय के क्या प्रवर्तक रहे, उन्होंने अपने विरोधियों के तीन भाग किए थे। कौन कौन से आते हैं ये देखिए, एक है अभाववादी। अभाववादी का मतलब होता है जहां पर अलंकार और रीति को महत्व देने वाले हों, ये अलंकार और रीति को ही महत्व देते हैं। जबकि भुक्तिवादी किसके अंतर्गत आते हैं, जो केवल लक्षणा को ही महत्व देते हैं, जो लक्षणा शब्द शक्ति रहती है हमारी। एंड लास्ट में आते हैं अनिर्वचनीयतावादी, मतलब ध्वनि को अनिर्वचनीय, मतलब जिसकी व्याख्या ना की जा सके ऐसा मानने वाले जो लोग रहते हैं। तो इसने तीन आधारों पर अपने विरोधियों को बांटा है। अब कौन कौन से हैं ध्वनि विरोधी, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हमारा आज का आखिरी प्रश्न है, भारतीय वक्रोक्तिवाद का विलायती उत्थान है।
किसे कहा जाता है? तो देखिए, भारतीय वक्रोक्तिवाद का जो विलायती उत्थान कहा गया है ये अभिव्यंजनावाद को कहा जाता है। और ये किसने कहा था? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा था। और हिंदी में अभिव्यंजनावाद का सबसे पहला उल्लेख जो है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही किया है। और इन्होंने कहाँ पर ये बात कही थी, देखना जो यहाँ पर लिखी है, 1917 में एक जो हिंदी साहित्य सम्मेलन हुआ था उसमें इन्होंने ये बात की थी 1917 में इंदौर में। और इस अधिवेशन की जो सभापति थे वो थे महात्मा गांधी। तो ये थे आज के 20 प्रश्न। आई होप कि आपने इन 20 प्रश्नों से और भी बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो सीखे होंगे। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।